पुकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। स्वागत है आप सबका Nagar Sangram में। उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव की घोषणा कभी भी हो सकती है। कोर्ट में ओबीसी आरक्षण का मामला चल रहा है, लेकिन प्रत्याशी अपने क्षेत्र में अपनी दावेदारी को मजबूत करते दिख रहे हैं। Nagar Sangram के इस कवरेज के लिए prime TV की टीम आज Babu Jagjivan Ram Ward संख्या 68 में पहुंची, जो परिसीमन से पहले वार्ड संख्या सत्तावन था।
उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव पर ओबीसी आरक्षण का एक ग्रहण लग चुका है। कोर्ट में मामला चल रहा है, लेकिन प्रत्याशी अपनी दावेदारी इस बीच जारी रखे हुए हैं। हर राज हर राजनीतिक पार्टियां निकाय चुनाव को लेकर प्रत्याशियों और दावेदारों के नाम पर जबरदस्त मंथन कर रही है। जो पूर्व प्रत्याशी हैं, जो वर्तमान पर जो वर्तमान में सभासद हैं, वो अपनी दावेदारी को क्षेत्र में जाकर और भी मजबूत कर चुके हैं। Nagar Sangram के इस कवरेज के लिए prime TV की टीम Babu Jagjivanram Ward नंबर अड़सठ, जो पहले संतावन था और परिसीमन के बाद जो है अड़सठ हो गया है, वहाँ पे पहुँची है। हम एक पार्क के पास पहुँचे हैं और हम आपको इस पार्क की हालत दिखाएंगे। मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि वो इस गेट को दिखाएं, जो गेट टूट चुका हुआ है और एक टेम्पररी व्यवस्था इस गेट के लिए बनाई गई है। मैं अपने सहयोगी से कहूँगा जो पार्क में अव्यवस्थाएं हैं उनको जो है वो दिखाएं कि कितनी जो है गंदगी यहाँ पे है। साफ सफाई की कोई व्यवस्था तक नहीं है इस पार्क में। ये पार्क इस मोहल्ले के बीच है जहाँ बच्चों का रोज का आना जाना, खेलना कूदना लगा रहता है। बूढ़े बुजुर्ग अं, अ, अंकल आंटियां जो हैं पार्क में सैर करते हैं, अपनी सेहत बनाते हैं। लेकिन इस पार्क की हालत हम आपको दिखा रहे हैं जो काफ़ी खराब तरीके से इसकी हालत है, काफ़ी दुर्दशा में ये पार्क है। मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि इस पार्क की पूरी कवरेज करें, जो अव्यवस्था है यहाँ पूरा दिखाएं। इस तरह से आप देख सकते हैं जो पार्क, जो उद्यान जो है बच्चों के खेलने कूदने के लिए बनाया जाता है। मोहल्ले के लोग सुबह शाम आके इसमें टहलते हैं, स्वास्थ्य लाभ लेते हैं। उसकी हालत कितनी दयनीय है मैं आपको दिखाना चाहूँगा। मेरे सहयोगी लगातार अपने कैमरे के माध्यम से इसकी कवरेज को दिखा रहे हैं कि कितनी गंदगी इस पार्क में है। यहाँ के सभासद ने इस पार्क के प्रति कोई काम नहीं किया है, लोगों की सुन नहीं रहे हैं। जिस प्रकार से ये गंदगी दिख रही है आपको, मैं आपको दिखाना चाहूँगा कितनी गंदगी है इस पार्क में। बच्चों का यहाँ खेलना कूदना होता रहता है, छोटे-छोटे बच्चे सुबह शाम यहाँ पे खेलते हैं, लेकिन पार्क जो है तस कामस पड़ा हुआ है।
अव्यवस्थाओं का अंबार है इस पार्क में। नालियों और पार्क की अव्यवस्था को दिखाने के बाद हम वार्ड के लोगों से बातचीत करेंगे कि कितनी समस्या इस वार्ड में है, कितना काम इस वार्ड में हुआ है। तो आइए इस वार्ड के लोगों से बातचीत करते हैं। क्या नाम है चाचा आपका?
तुलसीराम।
ये बताइए, आपके वार्ड में हमने देखा कि पार्कों में बड़ी समस्याएं हैं, अव्यवस्थाएं हैं, और क्या-क्या समस्या इस वार्ड की है, जरा बताइए।
और अब समस्या है भैया तो बहुत कुछ है, क्या बताई।
सारी समस्याएं बताइए, हम समस्या सुनने के लिए आए हैं।
हाँ कि अभी बस समस्या क्या है बताओ। रोड है सब वैसे ही पड़ी है कि नहीं पड़ी है? कहूँ बन गई रोड है, सब गड्ढी गुड्ढा सब पड़े वैसे रोड है जितनी है, और जहाँ बनाना चाहिए तहाँ रोडें सब बन गई जो, और पानी सब भरा रहा तो कहूँ बनी हुई बताओ रोड है। हाँ कहूँ
ये बताइए, डेंगू बहुत ज़्यादा फैला था पूरे लखनऊ में, तो फॉगिंग के लिए लोग आते थे, मशीनें वशीनें लेकर फॉगिंग कराते थे?
अरे डेंगू तो भैया अरे बहुत कम। इधर बाबा कहाँ आवत रहे, कभो कभो आ जाए ना कहूँ यहाँ ना कहाँ रोज दवाई डाले ही आवत रहे भैया।
कबो कबो आ जाए।
यहाँ दवाई
आ, आप आप सभासद से जब इस बारे में बातचीत किए होंगे, साफ सफाई को लेकर, डेंगू की छिड़काव को लेकर, दवा छिड़काव को लेकर, तो क्या बोले?
अपने आदमी बताइए मर गए, यही जो बीमारी जो फैली रहा है डेंगू की काहे की, और डेंगू को जैसे तो मरे काहे को जैसे मरेगा, कितना आदमी मरा है।
सभासद जी कभी क्षेत्र में आते हैं जनता का हाल चाल लेने?
वो सुनता ही नहीं भैया वो तो। अरे वो सुनता ही नहीं, यूँ कहो आवक छोड़ो जाए। <laughs>
आते ही नहीं है।
सब भैया इधर
चाचा क्या नाम पड़ेगा आपका?
हमारा सीताराम नाम है।
ये बताइए कि क्या कुछ समस्याएं इस वार्ड में है, इस मोहल्ले में है?
ये ऐसे भैया जैसे बताओ थे वह हाल है।
फॉगिंग होगी, दवा का छिड़काव होता था यहाँ पे डेंगू के लिए?
कबो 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 आए।
कबो कबो
हाँ कबो कबो आए छिड़किन ना भागिन।
कचरा उठाने के लिए कोई आता है क्या?
कोई नहीं आवत।
जो
कोई नहीं आता है,
कोई ना।
अपने हाथ से भर भर ले जाए फेंके हम लोग,
कचरा उठावे वाला कोई ना है।
हम लोग
कोई नहीं आता है।
हाँ।
उठावे कर खुद हम लोग।
लेकिन नगर निगम जो है वो
तो लगौबन करते नहीं।
झाड़ू भी नहीं लगती, झाड़ू भी नहीं लगती आपके यहाँ,
हाँ कूड़ा दूसरे दिन आवत है वह नगर पालिका गाड़ी वही में लेके अपन चला गए झाड़ू लगौबे ना करते।
झाड़ू नहीं लगाते हैं।
नहीं।
तो जिस तरह से हम आपको दिखाना चाहेंगे कि इस वार्ड में सड़कों का हाल देखिए, किस तरह से ये सड़कें टूटी फूटी हैं। वार्ड की जनता लगातार बता रही है कि इन सड़कों का हाल जो है काफ़ी सालों से इसी तरीके से है। यहाँ के जो स्थानीय पार्षद हैं क- सुनवाई नहीं करते हैं जनता की। और इस तरीके से चीज़ें मैं आपको दिखा रहा हूँ किस तरह से सड़कें टूटी हुई हैं। मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि सड़कों को दिखाया जाए।
क्या नाम है आपका?
हिमांशु सिंह।
क्या कुछ कमियां इस वार्ड में है, क्या समस्याएं इस वार्ड में उत्पन्न हो रही हैं?
भैया इस वार्ड में सीधी सी बात है कि एक बार रोड बनी हुई है, एक बार बनी है जब से उनका क्या नाम है कार्यकाल संभाले हैं वो, और रोड बनी है तो एक बार बनी है, रोड आप देख ही रहे हो। नाली का तो यही हालत है, नाली एक बार भी नहीं बनी है, पत्थर वत्थर सब टूटे हुए हैं। दूसरा ये आपका ख़राब हुआ है, ये क्या कहते हैं समरसेबल, समरसेबल ख़राब हुआ है, तो ये ख़राब हुआ कम से कम मान के चलिए एक साल से ऊपर हो रहा है।
कहाँ था समरसेबल?
हाँ ये है समरसेबल है, ये मतलब ये आप देख लीजिए। और अभी हाल ही में क्या हुआ है, ये खुला है, अभी खुला है, मोटर वोटर लेके गए हैं, बताया है कि मोटर नीचे गिर गया था।
कितने दिन पहले की खुला हुआ समरसेबल?
ये मेरे ख्याल से हो गया होगा एक महीना से ऊपर हो गया, एक एक महीना या डेढ़ महीने से ऊपर हो चुका है। मोटर ले जा चुके हैं, पाइप मेरे घर में पड़ी हुई हैं, उसके बाद से अभी तक वो मोटर लगाने के लिए आए नहीं हैं। लोग बहुत परेशान हैं इसके लिए, टंकी के लिए तो बहुत परेशान है, मतलब अभी तक उनका कोई हिसाब किताब हुआ नहीं है और परेशान है। सबसे पहले सबसे बड़ी बात जो यहाँ पर यह है कि पानी की, पानी की जो सबसे बड़ी समस्या यही है कि भैया लोग इसी से मतलब पानी पीते हैं, क्योंकि जब से यहाँ पे पानी गंदा आने लगा तब से ये लगा, और इससे क्या नाम है लोग पानी वानी पीते रहते। अभी ये कम से कम काफ़ी समय से नहीं बना हुआ है। उसके बाद ये नाली आप देख ही रहे हो भैया, दिख ही रही होगी आपको, नाली पूरी टोटल टूटी हुई है। रोड एक बार इनकी बना, रोड एक बार बन चुकी थी जो अभी आपके सामने है। यही सारी समस्या है। और मतलब बोलने पे अगर उनको अगर बोला जाए तो वो इतनी जल्दी उनका रिस्पॉन्स नहीं आता है। अगर जैसे उनसे बोला जाता है कि भैया ये गलत है, अब जैसे इस पे इतनी शिकायतें जा चुकी हैं, अगर मोहल्ले से अगर देखा जाए, गांव से भी देखा जाए, इतनी शिकायतें जा चुकी हैं, मगर अभी तक ये बन ही रहा है, अभी तक बना नहीं है।
आश्वासन सिर्फ मिला है।
हाँ हाँ, बस आश्वासन मिला। अभी बहुत बोलने के बावजूद उसके अंदर से मोटर निकाल के लेके गए हैं, पाइप मेरे उसमें रखे हुए हैं, मगर अभी तक कोई काम हुआ नहीं।
क्या समस्या है, क्या समस्या है दादी, आप बताइए।
अरे बेटा पानी की बड़ी दिक्कत है, वही निकाल नुकुर के ले गए हैं, तब से बनाने नहीं आए हैं, तो अब दिक्कत तो है ही पानी की।
काफी दिक्कत है,
हाँ बहुत हम लोग दूर जाते हैं पानी भरने के लिए।
काफी दूर जाते हैं आप लोग पानी।
हाँ उधर जाते हैं पानी भरने के लिए।
अच्छा ये बताइए, डेंगू फै-, डेंगू फैला हुआ था तो छिड़काव करने के लिए लोग आते थे क्या, फॉगिंग के लिए, डेंगू की दवा के लिए?
हाँ।
इस इस साल में कोई नहीं आया। इस साल में देखिए बाबू केहू नहीं आया। ये आ, अगर झाड़ू लगाना नगर निगम तो यहाँ से इधर लग जाता है, इधर के सारे रोड बन गया। और हम लोग के दरवाजे जाके देखिए आ, आ, सब वही रोड टूटा पड़ा है, हम लोग की तरफ रोड नहीं बना।
यानी
और एलबी की तरफ झाड़ू लगता है, अब बीच में हम ही लोग की तरफ कभी झाड़ू ना कूड़ा वाले आते और ना कोनो रोड। वोट लेके भृगुनाथ शुक्ला गए तब से आज तक पूछने नहीं आए कि तुम लोग को कोई दिक्कत है कि नहीं है।
ये बताइए, डेंगू इतना था, डेंगू के लिए कोई दवा हवा?
हाँ, कभी एको बार नहीं छिड़काव आया, एको बार नहीं आया छिड़काव, कोई नहीं, कोई नहीं।
अब मैं अपने सहयोगी से कहूंगा कि जिस समरसेबल की बात वार्ड की जनता कर रही है उस समरसेबल को दिखाया जाए। ये यहाँ का जो समरसेबल है काफ़ी दिनों से ख़राब पड़ा हुआ था। लगातार जनता की शिकायतों के बाद, अ, यहाँ के मोटर को जो है उठा के ले जाया गया। करीब डेढ़ महीने से ऊपर हो गए हैं, लेकिन अभी तक इसका हाल जो है इसी तरीके से बेहाल बना हुआ है। मोटर उठ, उठा के जो है यहाँ से ले जाया जा चुका है। पाइप जो है एक स्थानीय घर पे रखी जा चुकी है, लेकिन डेढ़ महीने से इस मोटर को बदला नहीं जा सकता है स्थानीय विधायक के, स्थानीय पार्षद के द्वारा।
ये मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि इस पार्क को दिखाया जाए, इस पार्क में कितनी अव्यवस्थाएं हैं। पहले तो बात तो ये पार्क लग ही नहीं रहा है, किस तरीके से ये पार्क है। इस ये लोग बता रहे हैं कि ये पार्क की ज़मीन है, लेकिन पार्क में ना तो पेड़ दिख रहे हैं, ना ही ब्रेंच दिख रहे हैं, ना ही फुलवारी दिख रही है। इस तरीके की चीज़ें इस पार्क में देखी जा सकती हैं। और जैसा कि हमने बताया कि समरसेबल जो है काफ़ी दिनों से ख़राब है, उसके मोटर को हटा दिया गया है और जो लाइट का कनेक्शन था उसको निकाल के इस सहजन के पेड़ पे, जो हरा भरा सहजन का पेड़ है, उस पे जो है वो लटका दिया गया है तार। यहाँ पे मैं अपने सहयोगी नीरज से कहूँगा कि इसके विजुअल को ठीक से दिखाया जाए। ये तार है, यह सहजन का पे, पेड़ है, हरा बड़ा पेड़ है। ये पार्क की व्यवस्था आप देख चुके हैं। अब स्थानीय लोगों का ये कहना है कि इस पेड़ में जो है वो करंट आता है और किसी को जान का खतरा है। बच्चे खेलते रहते हैं, बच्चे साइकिल चलाते रहते हैं या खेलते खेलते रहते हैं, तो सबसे जब बड़ी दिक्कत जो है बच्चों के लिए है कि इस पेड़ में जो है वो करंट आ रहा है और पूरी अव्यवस्था हम आपको इस तरह से दिखा रहे हैं। मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि इस सहजन के पेड़ को भी दिखाएं, जिस पेड़ पे करंट होने की बात जो है स्थानीय कह रहे हैं। यहाँ के लोग कह रहे हैं कि इस जो पेड़ है सहजन का, हरा भरा पेड़ है, इस पे करंट आ रहा है।
जी जी।
कितनी सच्चाई है इस बात में?
मान के रखिए जो जो इनमें जो कनेक्शन हुआ है यहाँ पे लगा हुआ था और उसको काट के इस पे डाल दिया गया है, ठीक है।
हाँ।
और जो इस पे जो अर्थ आ रहा है, जो करंट आ रहा है, बाय the way यहाँ पे जो बच्चे खेलते हैं उनको अगर करंट लग जाता है, इसका जिम्मेदार होगा कौन? समझदार होगा तो निकाल के ऊपर लगवा देगा, लेकिन नहीं हो पा रहा है। सबमर्सिबल भी शायद ख़राब हो चुका है, उसको कोई ठीक कराने वाला नहीं है, ठीक है।
ये कितने दिनों से ये पे, पेड़ पे कनेक्शन लटका दिया गया है?
मान के रखिए महीनों हो रहे हैं इस पे तो, ठीक है। अगर बाय the way इसमें कोई करंट लग जाता है तो उसका जिम्मेदार तो सभासद ही होगा, या फिर उसे सही करा दे प्रेजेंट टाइम के लिए।
आप लोगों ने अपनी समस्या को यहाँ के सभासद से कहा तो उन्होंने क्या बात कही?
अब उन्होंने यही बोला कि मैं ठीक करा दूंगा, ठीक कराऊंगा, बट अभी तक नहीं हुआ। अभी कोई हादसा होता है इसके जिम्मेदार तो सभासद होगा।
लग रहा है चुनाव प्रचार में व्यस्त है, इसलिए समय नहीं मिल रहा उनको।
जी, कोई फ़ायदा नहीं होने वाला ना फिर। अब ऐसा ही रहता तो कौन सा फिर आगे जो
कभी आते हैं क्षेत्र में घूमते, हालचाल लेते हुए, जनता का हालचाल लेते हुए?
मान के रखिए अब क्या बताया जाए, सभासद वैसे भी नहीं आते हैं ना यहाँ पे, नहीं आते हैं।
नहीं बताइए, खुल के बताइए। अब तो चुनाव है, अब तो आना चाहिए उनको।
अब नहीं आ रहे हैं, अभी भी नहीं आ रहे हैं ना। आए तो उनसे बोला जाए कि भाई आपने किया क्या यहाँ के लिए, ये बताइए पहले। पानी लगवाया है मतलब क्या है, मोटर खराब पड़ी है, टंकी सूखी पड़ी है, आदमी को पानी चाहिए, क्या दिया जाएगा बताइए। प्रॉब्लम तो ये हो रहा है यहाँ पे। अब बाय the way अगर इनसे बोला जाए कि आके पानी दिलवा दो या बोरिंग सही करा दो या बिजली सही करा दो, वो भी तो नहीं होना है, वो भी सरकारी मामला है तो करवा सकते हो। थोड़ा खर्चा होगा, ठीक है, अपनी जेब से भी लगा सकते हो, अगली बार जीतना है तो लगवा सकते हो। अब वो जाने
लेकिन इन समस्याओं पे वो ध्यान नहीं दे रहे हैं, सुन नहीं रहे हैं।
नहीं दे रहा। हाँ, पानी की ज़रूरत तो है सभी को, कोई ध्यान नहीं दे रहा है तो क्या किया जा सकता है। अब बोला जाए, कितना बोला जाए, तो आदमी यही है कि बाल्टी लेके इधर उधर जाए तभी कुछ हो पाएगा, है ना।
हमने इस वार्ड में और लोगों से पूछताछ की, बातचीत की, लोगों ने अपनी समस्याएं बताई, समरसेबल की समस्याएं बताई। उन्होंने बताया कि डेंगू में जो है फॉगिंग वगैरह नहीं हुई थी। आपकी नज़र में इस वार्ड की और क्या मुख्य समस्याएं हैं?
हमारी नज़र में और मुख्य समस्याएं ये है, बताइए अब ये नाली का ये हाल है, और इतनी, इतना डेंगू का प्रकोप चला है अभी पिछले महीने। बताइए अभी मच्छर, इसमें पानी फंसेगा तो मच्छर कहाँ पनपेंगे, लोग स्वस्थ रहेंगे? ये रोडों के हाल हैं और ये नाली का कूड़ा सफाई करके डाल दिया गया, ना उठाया जाता है। लोगों के घर के बाहर डाल दिया गया, उसी में मच्छर पनपेंगे, बीमारियां होंगी। एक तो ऐसे ही बीमारी हो रही है, अर्थव्यवस्था बिगड़ रही है, हर आदमी अस्वस्थ होगा तो कैसे काम चलेगा।
लोगों से बातचीत में पता चला कि पहले ये वार्ड संतावन था, परिसीमन हुआ है पंद्रह दिन बीस दिन पहले तो वार्ड अड़सठ हो गया है। तो यहाँ के जो है पार्षद उसमें कौन थे और कौन है जो दावेदारी कर रहे हैं?
उस उस समय भी जो है भूत भूतकाल में भी जो है वो भृगुनाथ शुक्ला जी थे जो कि बीजेपी से थे। प्रेजेंट टाइम में भी अभी एक, एक, एक जनवरी से कार्यकाल ख़त्म होना था, जो कि किसी कारणवश जो है उसका कार्यकाल 19 तक कर, 19 जनवरी तक कर दिया गया है। तो प्रेजेंट टाइम में भी वही है, प्रसीमन हुआ है, वार्ड चेंज हुआ है, पर पार्षद नहीं चेंज हुआ है। अब नगर निकाय के चुनाव के ऊपर है, अब ऐसे ही समस्या हो जाएगी। बताइए, पिछले दो बार ये रह चुके हैं, दस सालों से दस साल से पार्षद हैं, एक भी काम उन्होंने वार्ड के लिए नहीं किया है।
दस साल से है वो।
अगर कोई समस्या होती है और वार्ड के लोग जाते हैं उनके पास, तो उनको या तो अभद्र भाषा का उपयोग किया जाता है या उनको सहानुभूति दे के भेज दिया जाता है।
अच्छा ये बताइए, वो दस बार दस साल से यहाँ के सभासद रहे हैं और जनता कह रही है कि लोगों के बीच में नहीं आते हैं, तो जो जनसंपर्क उनका नहीं है, लोगों से संवाद उनका नहीं है, तो वो दस बार दस साल से कैसे यहाँ सभासद रहे?
हाँ, नहीं आते हैं। वो बीजेपी की लहर में निकल गए, बीजेपी की लहर थी उसी में निकल गए, बस, और कोई नहीं।
यानी भारतीय जनता पार्टी के नाम पे उनको वोट मिला है, अपने व्यवहार के नाम पे नहीं?
बस अपने व्यवहार पे उनको दस वोटें नहीं मिलेंगी, बीजेपी का सिंबल हट जाए, दस वोट लेके दिखा दे, हम तो खुला कह रहे और अपने व्यवहार पे वो दस वोट लेके दिखा दे। बीजेपी के सिंबल पे ही वो वोट पाए हैं, सत्ता पाए हैं और उसका सम्मान नहीं कर रहे हैं। आगे बीजेपी को बहुत बड़ा नुकसान इस वार्ड से उठाना पड़ सकता है।
तो मैं अपने सहयोगी से कहूँगा कि इस पूरे नाले की कवरेज करके दिखाया जाए कि कितनी गंदगी इस नाले में है और यहाँ की जनता जो है वो डेंगू से त्रस्त थी। यहाँ की जनता बता रही है कि इतनी अव्यवस्थाएं थी कि न तो एंटी लार्वा का छिड़काव हुआ यहाँ पे और न ही फॉगिंग के लिए लोग लगातार नियमित समय पे आते थे। पूरा लखनऊ डेंगू से त्रस्त था। अ, सरकार जो है पूरी एडवाइजरी जारी कर रही थी, स्वास्थ्य विभाग एडवाइजरी जारी कर रहा, स्वास्थ्य विभाग एडवाइजरी जारी कर रहा था, लेकिन ये जो है मोहल्ला है वो डेंगू से ग्रसित होने के बावजूद ना तो यहाँ पे एंटी लार्वा का नियमित छिड़काव हुआ है और ना ही यहाँ पे जो है फॉगिंग की नियमित व्यवस्था की जा रही है। यहाँ के जो स्थानीय निवासी हैं इस वार्ड के, वो हमको इस बारे में बता रहे हैं।
Nagar Sangram में आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।